फ्रेंड, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम लोग uprvunl tg2 new recruitment को लेकर बात करने वाले हैं। जैसा कि फ्रेंड आपको मालूम भी होगा कि tg2 या आप कह सकते हैं uprvunl, ये जो भर्ती आपकी आई थी ये अभी इस टाइम पूरी तरह से कंप्लीट करा ली गई है। तो इसके साथ ही में आप जानते हैं कि uppcl tg2 की भी भर्ती आई थी, लेकिन अभी तक इसका एग्जाम का कोई अता पता नहीं है। लेकिन आज हम लोग uprvunl tg2 new vacancy की बात करेंगे, जिसमें फीटर, इलेक्ट्रीशियन, इंस्ट्रूमेंट ये तीन ट्रेड जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो आज हम लोग नई भर्ती ये आएगी कि नहीं आएगी, सारा कुछ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि uprvunl tg2 या आपको मालूम होगा कि uppcl tg2 अभी new recruitment निकालने की बात चल रही है, ठीक है। और 30 तक जो है 30 जून तक अधियाचन, मतलब आप कह सकते हैं कि भर्ती कहाँ कहाँ पे कितनी खाली हैं, इसके लिए जो है आदेश दिया गया है आयोग की तरफ से कि आप लोग बताइए। खैर, ये तो uppcl tg2 का मैटर है, लेकिन uprvunl की मैं बात करूंगा। आप भी जानते हैं 2024 में चुनाव है, ठीक है। और मैंने पहले भी आपको बताया था कि आपकी जो new recruitment है वो कब तक आने के चांसेस है, तो ये आपको ध्यान देना है। तो आपकी जो new recruitment है वो कब तक आएगी, सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। और फ्रेंड, जो भी बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले आपको ध्यान ये देना है फ्रेंड कि हमारा जो है, आपको ये ध्यान देना अभी क्या चल रहा है। अभी आपका जो टाइम चल रहा है वो जून चल रहा है, ठीक है, जून चल रहा है, ये आपको ध्यान देना है। लेकिन हमारा जुलाई से लेकर, ये आपको ध्यान देना है, जुलाई से लेकर जो है आपको ये ध्यान देना है कि सितंबर में हमारी भर्ती आ जाएगी। सितंबर में हमारी जो है न्यू भर्ती देखने को मिलेगा, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। अभी जून चल रहा है, जुलाई से लेकर सितंबर में नई भर्ती हमारी किसकी आएगी, uprvunl tg2, uprvunl tg2, ठीक है, टेक्नीशियन आप कह सकते हैं tg2, ये नई भर्ती हमारी आ जाएगी, ये आपको ध्यान देना है। और फ्रेंड, इसलिए कि 2024 में क्या है, चुनाव है, ये आपको ध्यान देना है। तो इसमें नई भर्ती हमारी देखने को मिलेगी। अब बात की जाए फ्रेंड तो ट्रेड की, तो आपको मालूम होगा ट्रेड में हमारे जो है फीटर के जो भी बच्चे हैं, ये भी आपको ध्यान देना है, फीटर, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रीशियन, ठीक है, और उसके बाद जो है इंस्ट्रूमेंटेशन, इंस्ट्रूमेंटेशन के जो भी बच्चे हैं, ये तीनों बच्चे जो है फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे, आपको ध्यान देना है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड अगर बात की जाए तो एज लिमिट को लेकर, तो एज लिमिट को लेकर आप भी जानते हैं कि इसमें जो है हमारा जो एज रहेगा वो 18 से 40 रहेगा। ये बच्चे बहुत कम ही जा, आ, जानते हैं जो नए होंगे। प्लस जो है इसमें आपको ये ध्यान देना है कि हमारा इसमें ट्रिपल सी रहेगा कि नहीं, तो ये आपको ध्यान देना है। ट्रिपल सी हमारा जो है यहाँ पे अनिवार्य है, ठीक है। ये आपको मंडेटरी कह सकते हैं, मंडेटरी रहेगा मतलब जो है ये अनिवार्य रहेगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपको ये ध्यान देना है कि इसका सिलेबस, तो सिलेबस मैं आपको बता दूं फ्रेंड, इसमें आपके जो है 200 क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। 200 क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से 150 क्वेश्चन आपके टेक्निकल रहेंगे, टेक्निकल प्लस जो है 50 क्वेश्चन नॉन रहेगा, नॉन टेक्निकल, ये आपको ध्यान देना है। अब बात यहाँ पे की जाए तो आपको टाइम कितना मिलेगा एग्जाम को लेकर, तो मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड, अगर एग्जाम को देखा जाए तो एग्जाम में आपको 3 से 4 मंथ रहेगा, 3 से 4 मंथ आपको मिलेगा एग्जाम को लेकर। तो कहने का मतलब यह है फ्रेंड कि आपकी जो new recruitment है, आपको यह ध्यान देना है, नई भर्ती आपकी 100% आएगी, इसलिए कि 2024 में चुनाव है। आप समझ सकते हैं कि जब यूपीपीसीएल में अभी 30 तक अधियाचन मांगा गया, मतलब नई भर्ती को लेकर tg2 को लेकर, तो हमारा जो uprvunl tg2 है इसमें तो हमारा कंप्लीट है। कहने का मतलब यह है कि इसमें हमारा जो है जो न्यू भर्ती आई थी वो पूरी तरह से कंप्लीट है, ठीक है। तो अब थोड़ा सा क्या होगा फ्रेंड, इसमें बहुत से बच्चों को जो है डाउट होगा कि हमारी जो भर्ती है सर, क्या वो फिटर में जो है ओबीसी के लिए रहेगी कि नहीं रहेगी। तो मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड, फिटर के जो भी बच्चे हैं वो आपको ध्यान देना है कि अब की बार ओबीसी, ठीक है, प्लस एससी प्लस एसटी और यूआर, इन सभी की सीटें बढ़ेंगी और सीटें रहेंगी भी, ठीक है। अगली बार क्या हुआ था फिटर में 1 सीटें थी सिर्फ ओबीसी की, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं है, सबके लिए सीटें रहेंगी। बाकी इलेक्ट्रीशियन की सीटें अगर देखा जाए तो इलेक्ट्रीशियन में आपको ध्यान देना है, इलेक्ट्रीशियन में कम, कम से कम आपकी 100 प्लस सीटें रहेंगी, ठीक है। ये आपको मैं पहले से ही बता रहा हूं। अगर आपको लगता है कि मैं गलत बता रहा हूं तो इसके पहले जो भर्ती आई थी uprvunl tg2 की, आप उसकी भर्ती के बारे में हमारे चैनल पर जाके देख लीजिएगा, मैंने सीटों का ब्यौरा सारा कुछ पहले ही आपको दे दिया था। तो कहने मतलब ये फ्रेंड कि मैं आज इसलिए आपके सामने ये वीडियो बना रहा हूं ताकि आपको मालूम चल सके कि मैं जो आपको बता रहा हूं uprvunl tg2 new recruitment आएगी कि नहीं आएगी, ये क्लियर हो जाए। प्लस जो है मेन मेरा कहने में उद्देश्य मतलब ये है कि ये एग्जाम को लेकर आप लोग समझ सकते हैं कि uprvunl tg2 ये ऐसी भर्ती है कि ये अपने टाइम पे एग्जाम करा लेती है। और आप जानते हैं कि अब इसको एग्जाम कौन कराता है, यूपीपीसीएल कराता है, ठीक है, यूपीपीसीएल कराता है। तो कहने का मतलब यह है कि ये भर्ती अपने टाइम पे हो जाएगी और आप लोग के पास टाइम ये है कि अभी से ही अपना तैयारी या प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें। जो इलेक्ट्रीशियन के हैं वो तो चलो ठीक है, फीटर सॉरी मतलब यूपीपीसीएल के लिए लगे हुए हैं, उनकी तो तैयारी चल रही, लेकिन जो फीटर के और इंस्ट्रूमेंट के बच्चे हैं इनकी तैयारी नहीं चल रही है, मैं जान रहा हूं। इसलिए कि मेरे पास बहुत से बच्चे कॉल करते हैं, पूछते हैं सर क्या uprvunl new recruitment आएगी कि नहीं आएगी, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग तैयारी करें। तो मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि आप लोग जो है फिटर के या इंस्ट्रूमेंट के जो भी बच्चे हैं अपनी तैयारी को जारी कर दें, इसलिए कि आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं मिलेगा। और आप जानते हैं इसमें जो है सीटें कम रहती हैं, प्लस जो है ये जो जॉब है बहुत अच्छी जॉब है, मैं आप सभी से कहना चाहूँगा सैलरी भी बहुत अच्छी है। बाकी फ्रेंड यूपीपीसीएल, uprvunl में क्या काम होता है, क्या वर्क होता है, सैलरी क्या होता है, इसके इसके लिए मैं बहुत जल्द एक वीडियो लेके आने वाला हूं जिससे कि आपको और भी मोटिवेट कर सकूं और आप अच्छे से जो है इसके लिए प्रिपरेशन कर सकें। बाकी फ्रेंड जो भी फीटर के बच्चे हैं या इंस्ट्रूमेंटेशन के, इलेक्ट्रीशियन के हैं, उनके लिए हमारे चैनल पे मास्टर बैच चालू किया गया है। मास्टर बैच आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आप लोग के लिए सारी तैयारी कराई जा रही है। तो कहने का मतलब ये फ्रेंड कि आप लोग की न्यू रिक्रूटमेंट जो है जुलाई से लेकर, जुलाई से लेकर सितंबर के बीच में आ जाएगी और आप लोग जो है तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। अभी से ही लगेंगे तभी एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे, इसलिए कि तीन से चार महीने में आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, इतना आप लोग को ध्यान देना है। बाकी फ्रेंड आप सभी से मैं आशा करता हूं कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और फ्रेंड आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नीचे हमारा ऐप का लिंक दिया गया है, ऐप को डाउनलोड कर लें, जिससे कि फ्रेंड वहां पे आपको सारी क्लासेस मिल सकें। So thanks watching and bye.